Hello everyone, welcome back to my YouTube channel mindwave classes. इस वीडियो में 20 फरवरी 2024 का फोर्थ शिफ्ट का questions paper देखेंगे और आपको ऑल questions paper इस चैनल के प्लेलिस्ट मिल जाएंगे, प्लेलिस्ट बना हुआ है। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट देखेंगे। यहाँ पर यहाँ पर देखिए दो कथन दिए गए हैं साथ ही तीन निष्कर्ष दिए गए हैं, तो आपको पता करना है कौन से निष्कर्ष कथनों का अनुसरण करते हैं। पहला कथन है कुछ नमकीन पिज्जा है, तो यहाँ पर डायग्राम बनाएंगे, कुछ नमकीन पिज्जा है, तो ये इस तरह से डायग्राम बनेगा। फिर इसके बाद दूसरा कथन देखेंगे, कोई पिज्ज़ा बिस्किट नहीं है, तो यहाँ पर देखिए पिज्ज़ा, कोई पिज्ज़ा बिस्किट नहीं, तो इसको अलग से बना लेते हैं, लेकिन इसका नमकीन के साथ यहाँ पर कनेक्शन हो सकता है। तो देखिए निष्कर्ष है कोई बिस्किट नमकीन नहीं है, जबकि यहाँ पर नमकीन और बिस्किट का आपस में कनेक्शन हो सकता है, तो इसलिए पहला निष्कर्ष गलत है। दूसरा, कोई बिस्किट पिज्ज़ा नहीं है, तो देखिए यहाँ पर कोई बिस्किट पिज्ज़ा नहीं है, तो ये इसमें कोई कनेक्टिविटी नहीं है, तो अतः दूसरा सत्य है। फिर तीसरा निष्कर्ष है कुछ पिज्ज़ा बिस्किट नहीं है, तो यहाँ पर जब कोई पिज्ज़ा बिस्किट नहीं है तो कुछ पिज्ज़ा भी बिस्किट नहीं होगा, ये भी सत्य है। तो अतः निष्कर्ष दो और तीन दोनों अनुसरण करते हैं। इस विकल्प में जाएंगे तो यहाँ पर देखिएगा विकल्प सेकंड करेक्ट है, निष्कर्ष दो और तीन दोनों कथनों का अनुसरण करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक निश्चित कोड भाषा में मेच्योर को बयासी लिखा जाता है, हायर को उनसठ लिखा जाता है, उसी कोड भाषा में एशियन को कैसे लिखा जाएगा? तो यहाँ पर देखिएगा तीनों शब्द लिख लेंगे पहले। अब देखिए यहाँ पर मेच्योर में प्रत्येक लेटर का क्रमांकित मान लिखेंगे, यम का तेरह होता है, ए का एक होता है, बी टी का बीस होगा, यू का इक्कीस होता है, आर का अठारह होता है और ई का पाँच। और एक क्रमांकित मान को पहले यहाँ पर प्लस करेंगे आपस में, तो जब सबको प्लस करेंगे तो यहाँ पर प्लस करने पर वैल्यू आएगी अठहत्तर, सभी को जोड़ने पर अठहत्तर। लेकिन अठहत्तर में देखिए प्लस चार और करना होगा, अठहत्तर चार यहाँ पर बयासी ये लिखा हुआ है। अब इसी तरह देखिए इसमें भी क्रमांकित मान लिखेंगे तो आठ, आई का नौ, जी का सात होता है, एच का आठ, ई का पाँच और आर का अठारह। अब जब आपस में इनको आप प्लस करेंगे क्रमांकित मान को, तो यहाँ पर जोड़ने पर आएगा पचपन क्रमांकित मान का योग, लेकिन यहाँ पर लिखा हुआ उनसठ, तो मतलब प्लस चार और करेंगे, पचपन चार उनसठ। देखिए इसमें भी अतिरिक्त प्लस चार किया, इसमें भी प्लस चार अतिरिक्त किया है, तो यहाँ पर क्रमांकित मान को जोड़ के चार प्लस कर लेंगे, तो ए का एक होता है, एस का उन्नीस, फिर आई का नौ, ए का एक और एन का चौदह। अब जब आपस में इनको आप प्लस करेंगे तो यहाँ पर वैल्यू आएगी चवालीस, जोड़ने पर आएगा यहाँ पर सभी का योग चवालीस। अब चवालीस में आपको चार और प्लस करना होगा, तो चवालीस चार अड़तालीस इसका कोड हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सेकंड करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित प्रश्न में दिए गए विकल्पों में से संबंधित अक्षरों का चयन कीजिए। यहाँ पर देखिए फर्स्ट और सेकंड का आपस में देखेंगे संबंध क्या है, तो देखिए पहला लेटर देखें तो यहाँ पर ग्यारह है, ग्यारह में जब तीन घटाएंगे तो यहाँ पर देखिए आठ हुआ, मतलब माइनस तीन किया फर्स्ट लेटर में। फिर यहाँ पर देखिए बी है, बी में तीन घटाएंगे तो यहाँ पर वाई आ जाएगा, मतलब सेकंड में भी माइनस तीन करेंगे। और यहाँ जेड है, जेड में तीन घटाएंगे तो यहाँ पर डब्लू अर्थात तेईस, छब्बीस में तीन घटाने पर तो यहाँ पर माइनस तीन।
इस तरह इसमें भी माइनस तीन आपको प्रत्येक लेटर में माइनस तीन कर लेना है। तो देखिए बाईस में जब तीन घटाएंगे तो यहाँ उन्नीस होगा, अर्थात यस आएगा फर्स्ट लेटर। नौ में तीन घटाएंगे तो छः आएगा, मतलब यफ होता है क्रमांक। और छः में तीन घटाएंगे तो तीन आएगा, अर्थात सी होता है। तो एफ एस एफ सी इसका आंसर होगा, ऑप्शन नंबर थर्ड करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आठ एथलीट सुनील, अभिषेक, मोहित, चीनू, राहुल, तनु, कोयल और अंकित एक वृत्ताकार मेज के चारों ओर केंद्र से बाहर की ओर मुंह करके बैठे हैं। सबसे पहले तो यहाँ पर एक वृत्ताकार यहाँ पर देखिए टेबल या मेज बना लेते हैं और केंद्र से बाहर की ओर आठ पर्सन है। तो यहाँ पर देखिए ये आठ की स्थिति यहाँ पर पहले बना लेते हैं केंद्र से बाहर की तरफ। चार के लिए तो ये इस तरह से हो जाता है और पांचवा यहाँ पर आएगा, छठवां इसी के सामने आमने सामने, फिर सातवां इधर हो जाएगा बाहर की तरफ और आठवां यहाँ पर। ये आठ हो गए। अब इसके बाद देखिए, परंतु जरूरी नहीं कि वो इसी क्रम में बैठे हों। आगे देखिए कोयल राहुल के बाईं ओर तीसरे स्थान पर बैठी है, तो यहाँ पर कोयल राहुल के बाईं ओर, तो यदि ऊपर यहाँ पर राहुल को बैठाते हैं, सॉरी कोयल राहुल के बाईं ओर तीसरे स्थान पर, तो राहुल यहाँ पर बैठाएंगे तो बाईं ओर कहलाएगा, ये कहलाता है यहाँ लेफ्ट और ये कहलाता है राइट। ये याद रखिएगा, बाहर की ओर केंद्र करके बैठे हैं। तो बाईं ओर बैठी है कोयल राहुल के, तो यहाँ पर एक दो तीन तीसरे स्थान पर, तो यहाँ पर आ जाएगी कोयल क्योंकि बाईं ओर है। अब इसके बाद आगे पढ़ेंगे तो यहाँ पर देखिए तनु चीनू के दाईं ओर तीसरे स्थान पर बैठी है। तो अब यहाँ पर देखिए पहले यहाँ पर लेफ्ट इधर कर लेते हैं और ये सभी का राइट हो जाएगा। अब देखिए कह रहा है कि तनु चीनू के दाईं ओर तीसरे तीसरे स्थान पर, यदि यहाँ पर चीनू को बैठाते हैं तो चीनू के दाईं ओर तीसरे स्थान पर तनु, तो पहला दूसरा और ये तीसरा, यहाँ पर तनु पहले साइड में लिख लेंगे वैल्यू। फिर इसके बाद देखिए मोहित सुनील के दाईं ओर दूसरे स्थान पर बैठा है, अभी इसको छोड़ देते हैं। अभिषेक चीनू के बाईं ओर दूसरे स्थान पर बैठा है, अब चीनू के बाईं ओर दूसरा तो पहला दूसरा, यहाँ पर अभिषेक को बैठा देते हैं। फिर आगे देखिए तनु सुनील के बाईं ओर दूसरे स्थान पर बैठी है, अब तनु सुनील के बाईं ओर दूसरे स्थान पर, तो यहाँ पर देखिए सुनील को बैठाएंगे पहला और दूसरा, ये ये तनु हो जाएगी बाईं ओर दूसरे स्थान पर। ये इस तरह से पहले सेट कर लेते हैं। आगे देखिए अब यहाँ पर देखिए जो छोड़े थे कि मोहित सुनील के दाईं ओर दूसरे स्थान पर है, तो सुनील के दाईं ओर दूसरा, तो पहला छोड़ के दूसरा यहाँ पर मोहित हो जाएगा यहाँ पर। तो इस तरह से ये जो डाटा हमारे पास सामने आ गया इतना, अब इसको सेट करना है। फिर इसके बाद बताना है कि कोयल के बाईं ओर दूसरे स्थान पर कौन बैठा है बैठी है। तो अब देखिए इसको यदि यहाँ से सेट करें कि यहाँ यम लिखें क्योंकि ये राइट है और ये लेफ्ट है, तो इसी तरह सेट करेंगे तो यम यहाँ, तो यहाँ यस आएगा, यहाँ पर टी आएगा, सॉरी यहाँ पर देखिए यम बैठा है, इसके बाद एक स्थान छोड़ के यस आएगा, तो एक स्थान छोड़ के यहाँ यस। फिर देखिए यहाँ पर दो स्थान छोड़ के सी, तो दो स्थान यहाँ पर यदि छोड़ेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा सी। फिर इसके बाद एक स्थान छोड़ के यहाँ पर एक स्थान छोड़ेंगे तो ए आएगा, तो ये सीटिंग यहाँ पर नहीं हो रही, तो इसलिए आपको बैठाना होगा। यहाँ पर देखिएगा आपको बैठाना स्टार्ट करना है इधर से, मतलब इधर मोहित को बैठाएंगे यहाँ से, यहाँ से ना बैठा के यहाँ से बैठाएंगे। तो देखिए यहाँ पर यदि मोहित है तो एक स्थान छोड़ करके लेफ्ट में यहाँ पर यस आ जाएगा, यस का मतलब यहाँ सुनील, तो यहाँ पर एक प्लेस छोड़ देंगे, यहाँ पर ये सुनील यहाँ पर लिख देंगे। फिर यहाँ पर देखिए सुनील के बाद एक स्थान छोड़ के तनु, तो एक स्थान ये छोड़ करके यहाँ पर तनु, फिर तनु के बाद दो स्थान छोड़ के चीनू, तो दो स्थान यदि छोड़ेंगे तो एक यहाँ पर है और एक यहाँ पर, तो यहाँ पर आ जाएगी चीनू, यहाँ पर सी। और इसके बाद एक स्थान छोड़ के यहाँ पर अभिषेक, तो एक स्थान छोड़ के यहाँ पर अभिषेक, यहाँ पर ए बी लिख देते हैं। तो अब देखिए यहाँ पर बचा कुचा अंकित है, तो यहाँ पर लिख देते हैं अंकित। ये सभी सेट हो गए, आपको यहाँ से बैठाना स्टार्ट करना है और ये सभी सेट कर लेंगे। तो अब देखिएगा कह रहा है कि कोयल के बाईं ओर दूसरे स्थान पर कौन बैठा है, तो कोयल तो यहाँ है, कोयल के बाईं ओर दूसरा, तो बायां कहलाएगा इधर साइड, तो पहला और दूसरा, तो ये मोहित है, यहाँ पर देखिए बाईं ओर दूसरा मोहित, इसका ऑप्शन नंबर थर्ड करेक्ट होगा। आपको इसी तरह सेट कर लेना, पहले ये डेटा आप अरेंज कर लेंगे साइड में रफ वर्क, इसके बाद फिर इसको सेटिंग करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिए गए विकल्पों में से उस आकृति का चयन कीजिए जिसे दी गई आकृति श्रृंखला में प्रश्न चिन्ह के स्थान पर रखा जा सकता है। यहाँ पर देखिएगा ये प्रश्न चिन्ह के स्थान पर कौन सी आकृति आएगी। नेक्स्ट, तो आप देख रहे हैं कि एक एक लाइन की वृद्धि हो रही है। यहाँ पर सेकंड में देखें यदि, तो सेकंड में देखिए एक लाइन वृद्धि हुई, फिर थर्ड में एक लाइन वृद्धि हुई, फिर फोर्थ में एक लाइन वृद्धि हुई, अब नेक्स्ट में यहाँ पर वृद्धि करेंगे, अर्थात ये ऑप्शन नंबर सेकंड करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, दिए गए विकल्पों में से किन दो संख्याओं को आपस में बदलने पर निम्नलिखित समीकरण सही होगा। यहाँ पर देखिए विकल्प का सहारा लेंगे तो दो और शून्य को देखिए यहाँ पर बदलना है, तो शून्य की जगह दो रखेंगे और दो की जगह शून्य, क्या ये सही हो रहा है? तो आप देखिएगा यहाँ पर पाँच है तो लिखेंगे पाँच, फिर माइनस, फिर तीन इंटू शून्य दो हो जाएगा, शून्य की जगह दो रखेंगे और प्लस वन बराबर प्राप्त होना चाहिए जीरो, यहाँ पर दो की जगह शून्य है। अब ये देखिए यहाँ पर दो तिहाई छः, माइनस का छः होगा और लेकिन प्लस का छः होगा, पाँच एक छः, तो जब छः में छः घटाएंगे तो शून्य प्राप्त हो जाएगा, अर्थात दो और शून्य को बदलने पर इस समीकरण सत्य हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित प्रश्न में दिए गए विकल्पों में से श्रृंखला से लुप्त संख्या का चयन कीजिए। यहाँ पर देखिए सीरीज दी गई है, इस सीरीज में आपको अल्टरनेट चलना है, अल्टरनेट सीरीज है ये। तो देखिए छियासी से बयासी हुआ मतलब माइनस चार किया, यहाँ पर बयासी से अठहत्तर हुआ तो माइनस चार किया, अब अठहत्तर में माइनस चार करेंगे तो यहाँ पर चौहत्तर आएगा। और ये ऐसा इसलिए कर रहे हैं क्योंकि यहाँ पर देखिए एक बार वृद्धि हुई है, फिर एक बार कमी, फिर एक बार वृद्धि, एक बार कमी, तो हमेशा अल्टरनेट ही चलते हैं। तो यहाँ पर ऑप्शन होगा इसका फर्स्ट चौहत्तर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी उत्तर आकृति प्रश्न आकृति के पैटर्न को पूरा करेगी? घूर्णन की अनुमति नहीं है। तो यहाँ पर देखिएगा प्रश्न आकृति यहाँ पर दी गई है, उत्तर यहाँ पर फिल करना है ऑप्शन से। तो देखिए ये यहाँ पर फिल होगा फर्स्ट नंबर, क्योंकि देखिए यहाँ पर दोनों ये यहाँ पर ये यहाँ ज्वाइंट नहीं है किसी में, तो यही आकृति फिल होगी। और ये जो ये फिगर है जस्ट इसका अपोजिट कर दिया है, मतलब इसका वाटर इमेज बनाया है, मतलब जल प्रतिबिंब है, तो इसका भी जल प्रतिबिंब हो जाएगा ये जस्ट अपोजिट ये वाला। तो इस तरह से इसका फर्स्ट ही फिल होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नीचे दर्शाए गए अनुसार एक कागज को मोड़कर काटा जाता है, खोले जाने पर यह कैसा दिखाई देगा? तो यहाँ पर देखिएगा ये जो कागज को मोड़ा है तो पहले ऐसे मोड़ दिया है, फिर इसके बाद इनको इस तरह मोड़ेगा और यहाँ पर देखिए कटिंग कर दिया है। तो जब ओपन करेंगे तो ये यहाँ पर भी आ जाएगी ये, और जब इसको ओपन करेंगे तो ये इधर भी बनेगा और इधर भी बनेगा। तो अतः इसका ऑप्शन फर्स्ट करेक्ट होगा इसको ओपन करने के बाद। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दी गई विकल्प आकृतियों में से उस आकृति का चयन कीजिए जिसमें प्रश्न आकृति छिपी हुई या निहित है, घूर्णन की अनुमति नहीं है। तो आप यहाँ पर देखिए आकृति जो दी गई है, आपको ये आकृति पता करना है कि किस आकृति में छिपी हुई है। तो विकल्प का सहारा लेंगे, विकल्प में आप देखिएगा तो यहाँ पर थर्ड विकल्प में आकृति छिपी हुई है, और यहाँ पर देखेंगे थर्ड विकल्प में तो आप यहाँ पर देख सकते हैं सेम वही आकृति यहाँ पर बनी हुई है जैसे यहाँ पर प्रश्न में दिया हुआ है, ये इस तरह से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पर देखिए केवल इतना ही यहाँ पर आपको सर्च करना है, यहाँ से लेकर इतना, ये ये आकृति आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये दी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पांच दोस्त पूजा, भावना, चारू, गीता और हेमा एक वृत्ताकार मेज के चारों ओर केंद्र की ओर मुंह करके बैठी हैं। पहले तो पांच की यहाँ पर स्थिति बना लेंगे, वृत्ताकार मेज है तो चार के लिए यहाँ पर ये जगह फिक्स हो जाती है, पांचवा यहाँ पर आ जाएगा और सभी केंद्र की ओर मुंह करके बैठे हैं। चारू भावना की पड़ोसी नहीं है, तो आगे देखेंगे, इसको अभी छोड़ देते हैं। भावना हेमा के बाईं ओर दूसरे स्थान पर बैठी है, यहाँ पर यदि हेमा होगी तो हेमा के बाईं ओर दूसरा, तो पहला दूसरा यहाँ पर बैठाएंगे भावना को। फिर आगे देखिएगा, कह रहा है कि चारू भावना की पड़ोसी नहीं है। आगे देखिए गीता भावना और हेमा की पड़ोसी है, तो हेमा और भावना की पड़ोसी गीता है, तो यहाँ पर गीता को बैठाएंगे। और चारू भावना की पड़ोसी नहीं है तो चारू को यहाँ पर बैठा देते हैं, यहाँ पर चारू बैठेगी। आगे देखिएगा जो बचा तो यहाँ पर पूजा को बैठाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भावना के ठीक दाईं ओर कौन बैठा है? भावना के दाईं ओर यहाँ पर देखेंगे तो गीता बैठी है, ऑप्शन फोर्थ करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किन दो चिन्हों और दो संख्याओं ना कि अंक को आपस में बदलने पर समीकरण सही होगा। यहाँ पर विकल्प में यदि दृष्टि डालें तो फर्स्ट विकल्प ही करेक्ट है। प्लस और माइनस को आपस में बदल देते हैं, मतलब प्लस की जगह माइनस और माइनस की जगह प्लस, और साथ में छः और तीन को संख्या को भी बदल देंगे। छः की जगह यहाँ पर तीन आ जाएगा, तीन की जगह छः। अब देखिए समीकरण क्या सही है, तो पहले यहाँ आठ है तो लिखेंगे आठ, यहाँ पर सिंबल माइनस का आएगा, चेंज करने पर माइनस, फिर यहाँ तीन आएगा और इंटू हो जाएगा चार, फिर आगे देखिए यहाँ पर प्लस होगा तो प्लस और तीन की जगह छः, फिर भागफल में एक है और ये बराबर यहाँ पर दो प्राप्त होना चाहिए। तो देखिए यहाँ पर तीन चौक बारह, गुणा करेंगे तो बारह आएगा और यहाँ पर छः में एक से भाग करेंगे तो छः ही आएगा। तो जो आठ प्लस का है छः प्लस का तो आठ छः चौदह, चौदह में यहाँ पर बारह माइनस कर देंगे तो यहाँ पर देखिए वैल्यू दो प्राप्त हो जाएगी। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट ही करेक्ट है। माइनस प्लस को आपस में चेंज करेंगे, छः और तीन को चेंज करने पर समीकरण सत्य हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिए गए विकल्पों में से निम्नलिखित श्रृंखला से लुप्त संख्या का चयन कीजिए। यहाँ पर देखिए सीरीज है, तो ये देखिए यहाँ पर तीन का जब भाग करेंगे, क्योंकि ये तिहाई है तो तीन का भाग करने पर ये सेकंड संख्या आएगी, फिर पुनः तीन का भाग कर देंगे तो यहाँ पर थर्ड संख्या प्राप्त हो जाएगी प्रश्नवाचक चिन्ह की जगह। तो जब तीन से भाग करेंगे तो 675 प्राप्त होगा यहाँ पर 2025 में। फिर आगे तीन से जब भाग करेंगे 675 में तो 225 आ जाएगा, और फिर इसमें तीन से भाग कर देंगे तो यहाँ पर आ जाएगा पचहत्तर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, नीचे दिए गए शब्दों को अंग्रेजी शब्दकोश के क्रम के अनुसार व्यवस्थित करने के बाद कौन सा शब्द तीसरे स्थान पर आएगा। तो यहाँ पर देखिएगा ये शब्द दिए गए हैं, तीसरे स्थान पर आपको पता करना कौन सा शब्द आएगा। तो देखिए यहाँ पर प्रथम तीन लेटर से पता नहीं चलेगा क्योंकि समान है सभी में, S M A S M A, प्रथम तीन लेटर सभी में समान है। तो चौथा लेटर देखेंगे, अब चौथा लेटर देखेंगे तो देखिए यहाँ पर सी है, तो ये फर्स्ट में नंबर में लिखेंगे एस एम ए सी के, ये पहले नंबर पर आएगा। फिर इसके बाद चौथा लेटर देखें तो यहाँ पर देखिए यल है, तो यल इसके बाद सी के बाद यल आता है, अर्थात S M A double L दूसरे नंबर पर आएगा। फिर इसके बाद देखेंगे तो ये दोनों तो कंफर्म हो गए। फिर इसके बाद देखिए तो यहाँ पर आर आता है, यल के बाद आर आता है, तो S M A R T ये तीसरे नंबर पर आएगा। और यही पता करना है कि तीसरे स्थान पर कौन सा आएगा अंग्रेजी शब्दकोश के अनुसार लिखने पर। तो स्मार्ट होगा, ऑप्शन नंबर फर्स्ट करेक्ट है। तो फिर आपको बाकी पता करने की जरूरत नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्यू गुणे आर का अर्थ है क्यू आर की पत्नी है, क्यू प्लस आर का अर्थ है क्यू आर का पति है, क्यू भागे आर का अर्थ है क्यू आर की बेटी है, क्यू माइनस आर का अर्थ है क्यू आर का भाई है। तो देखिए व्यंजक जो दिया हुआ है इसमें आपको पता करना है कि भी का टी से क्या संबंध है। तो आप पहले दिए गए व्यंजक का डायग्राम बनाएंगे। तो देखिए यहाँ पर डायग्राम बनाने के लिए पहले यस माइनस टी, बीच में माइनस देखिए तो कह रहा है कि फर्स्ट सेकंड का भाई है, तो मतलब यस टी का भाई है। तो आप यहाँ डायग्राम बनाएंगे, एस टी का भाई है तो यहाँ पर इसको प्लस कर लेंगे क्योंकि मेल के लिए प्लस फीमेल के लिए माइनस।
फिर टी भागे यू है तो यहाँ पर देखिए भाग लगा है तो यानी बीच में तो फर्स्ट सेकंड की बेटी है, मतलब टी यू की पुत्री है। अब टी यू की पुत्री है तो यहाँ पर टी को माइनस कर लेंगे और यू उसके ऊपर लिखेंगे, ये पिता या माता कोई होगी यू। आगे देखिएगा you plus भी है तो यहाँ पर प्लस लगा है तो देखिए प्लस का मतलब होता है फर्स्ट सेकंड का पति है, मतलब यू भी का पति है। तो यहाँ पर यहाँ यू को भी का यहाँ पर पति बनाएंगे, ये प्लस होगा ये माइनस। तो देखिए ये पुत्री कहलाएगी और ये पुत्र होगा क्योंकि ये दोनों पुत्र पुत्री हैं। तो कह रहा कि भी का टी से क्या संबंध है, ये जो डायग्राम बना है तो देखिए भी का टी से संबंध पूछ रहा है तो ये माँ कहलाएगी क्योंकि ये पिता और माता ये दोनों हैं। तो ऑप्शन नंबर सेकंड करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा अक्षर समूह दी गई श्रृंखला में रिक्त स्थान पर आएगा। यहाँ पर देखिए श्रृंखला दी गई है, पहले फर्स्ट लेटर देखेंगे तो पी क्यू एक जोड़ा, फिर क्यू में एक जोड़ेंगे तो आर, फर्स्ट लेटर आर आ जाएगा। सेकेंड लेटर देखेंगे तो आर एस एक प्लस कर रहा है तो एस के बाद यहाँ पर टी आ जाएगा। थर्ड लेटर देखेंगे तो क्यू के बाद आर है, मतलब एक प्लस किया तो आर के बाद एस आएगा यहाँ पर। तो इस तरह वन प्लस प्लस करेंगे सभी में तो यहाँ आर टी एस हो जाएगा। ऑप्शन फर्स्ट करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित प्रश्न में दिए गए विकल्पों में से संबंधित अक्षर युग्म का चयन कीजिए। यहाँ पर देखिएगा फर्स्ट लेटर देखें तो यहाँ पर आर है, यहाँ पर देखिए डब्लू है, तो मतलब 18 से 23 हो गया, 18 5 23 मतलब प्लस पाँच किया है प्लस फर्स्ट में। यहाँ 16 से 21 हो गया तो 16 5 21 होता है, यहाँ भी प्लस पाँच किया है। फिर यहाँ पर 4 से 9 हो गया तो मतलब प्लस पाँच यहाँ भी किया है, तो प्लस पाँच कर रहा है सभी में। तो आपको देखना है कि किस में प्लस पाँच प्लस पाँच किया है। तो फर्स्ट में यहाँ बारह है, यहाँ तीन है तो ये तो घटाया है, प्लस नहीं किया तो होगा नहीं। यहाँ पर दो है, यहाँ पंद्रह है, यहाँ प्लस पाँच नहीं किया ये भी नहीं होगा। यहाँ पर चौबीस है, यहाँ इक्कीस है तो ये माइनस किया है, प्लस नहीं हुआ है। तो यहाँ पर देखिए ये ऑप्शन फोर्थ करेक्ट होगा। यक्स में जब प्लस पाँच करेंगे तो सी आ जाएगा, वाई में जब प्लस पाँच करेंगे तो यहाँ डी प्राप्त हो जाएगा, वाई के बाद जेड, फिर ए बी सी डी, फिर तेरह में प्लस पाँच करेंगे तो ये अठारह आ जाएगा, अर्थात ऑप्शन फोर्थ करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिए गए विकल्पों में से उस आकृति का चयन कीजिए जिसे दी गई आकृति श्रृंखला में प्रश्न चिन्ह के स्थान पर रखा जा सकता है। यहाँ पर देखिए प्रश्न चिन्ह के स्थान पर कौन सी आकृति आएगी, विकल्प से चयन करना है। तो देखिए एक एक भुजा बढ़ा रहा है और फिर संख्या अंदर लिख रहा है, तो त्रिभुज है, फिर यहाँ चतुर्भुज, ये पंचभुज, अब आगे छह भुजाएं होंगी और अंदर छह होगा। तो आपको ऑप्शन में दृष्टि डालना। तो यहाँ पर देखिए यदि थर्ड में देखें तो थर्ड में आप छह भुजाएं नहीं है, छह लिखा जरूर है, आप काउंट करेंगे तो एक दो तीन चार पाँच छः सात भुजाएं हैं, ये गलत है। आपका यहाँ पर होगा ऑप्शन नंबर फोर्थ, यहाँ छह भुजाएं देखिए एक दो तीन चार पाँच छः, इसका ऑप्शन करेक्ट होगा फोर्थ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक निश्चित कोड भाषा में बी हाफ को D C J Y N D लिखा जाता है, तो उसी कोड भाषा में क्लिनिक को कैसे लिखा जाएगा? यहाँ पर पहले दोनों शब्द लिख लेंगे। अब यहाँ पर देखिए बी से यहाँ पर डी हो गया, अर्थात प्लस टू किया है फर्स्ट लेटर में, दो से चार हुआ। फिर यहाँ पर ई है पाँच, पाँच से तीन हो गया, मतलब माइनस दो किया है यहाँ पर। फिर आगे देखिए आठ से यहाँ दस हो गया तो मतलब प्लस दो किया है। फिर यहाँ पर एक में माइनस दो करेंगे तो यहाँ वाई आएगा। फिर यल में प्लस दो करेंगे तो यहाँ पर देखिए एन आ जाएगा, बारह दो चौदह। और फिर एफ में माइनस दो करेंगे तो यहाँ पर चार, अर्थात प्लस दो माइनस दो प्लस दो माइनस दो। तो यहाँ पर फर्स्ट में प्लस दो, सेकेंड में माइनस दो, फिर यहाँ प्लस दो करेंगे, फिर माइनस दो करेंगे, फिर प्लस दो यहाँ होगा, फिर माइनस दो, इस तरह सीरीज चलेगी। तो यहाँ पर सी में प्लस दो करेंगे, दो तीन दो पाँच होता है, मतलब ई प्राप्त होगा। बारह में दो घटाएंगे तो दस होगा, अर्थात जे, एल में दो घटाने पर, आई में दो जोड़ेंगे तो नौ दो ग्यारह अर्थात के, चौदह में दो घटाएंगे तो यहाँ बारह प्राप्त होगा अर्थात एल, और यहाँ पर नौ दो ग्यारह होता है तो आई में दो जोड़ने पर के, और सी तीन है तो इसमें दो घटाएंगे तो एक प्राप्त होगा अर्थात ए। तो ई जे के एल के ए इसका आंसर होगा, ऑप्शन फोर्थ करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नीचे एक श्रृंखला दी गई है जिसमें एक पद लुप्त है, दिए गए विकल्पों में से उस विकल्प का चयन कीजिए जो श्रृंखला को पूरा करेगा। यहाँ पर देखिएगा, फर्स्ट देखिए यम का क्रमांक तेरह, तेरह से उन्नीस, फर्स्ट लेटर पहले देखेंगे तो तेरह प्लस छः किया तो उन्नीस हो गया, प्लस छः। फिर उन्नीस से देखिए यहाँ पर सत्रह हुआ तो माइनस दो किया, फिर यहाँ पर सत्रह से तेईस हो गया तो मतलब प्लस छः, फर्स्ट लेटर पहले देखेंगे। फिर यहाँ पर माइनस दो करेंगे तेईस में तो यहाँ पर वैल्यू बचेगी इक्कीस अर्थात यू. तो इस तरह से फर्स्ट लेटर दिए देख करके यू प्राप्त हुआ। अब सेकंड लेटर देखिए सत्रह से यहाँ पंद्रह हुआ मतलब माइनस दो, फिर पंद्रह से यहाँ पर इक्कीस हो गया तो प्लस छः, पंद्रह छः इक्कीस, फिर इक्कीस से यहाँ पर उन्नीस हुआ तो माइनस दो। अब उन्नीस में प्लस छः करेंगे, ये क्रम है यहाँ पर माइनस दो प्लस छः माइनस दो, उन्नीस छः पच्चीस होता है अर्थात वाई होगा, तो यू वाई इसका आंसर आएगा, ऑप्शन नंबर फर्स्ट करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जलियांवाला बाग हत्याकांड, देखिए यहाँ पर जीके का पार्ट स्टार्ट हो गया, रिक्त स्थान के विरोध के परिणाम स्वरूप हुआ था, तो इसका करेक्ट आंसर है option third Rowlatt Act. Next question है, जब राज्यसभा के सभापति का पद रिक्त हो तो उसके कर्तव्यों का पालन निम्नलिखित के किसके द्वारा किया जाएगा? करेक्ट आंसर है ऑप्शन थर्ड राज्यसभा के उपाध्यक्ष के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना की समय अवधि क्या थी? करेक्ट आंसर है ऑप्शन फोर्थ 2007 से 2012। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बैंकिंग विनियमन अधिनियम कब पारित किया गया था? करेक्ट आंसर है ऑप्शन फर्स्ट उन्नीस सौ उनचास में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आगा खान कप का संबंध निम्नलिखित में से किस खेल से है? करेक्ट आंसर है option fourth hockey. Next question, Bharat में किस धर्म की जनसंख्या बहुसंख्यक है? करेक्ट आंसर है option second Hindu. Next question, जून 2023 में निम्नलिखित में से किसे स्पिनोजा पुरस्कार, जिसे कभी-कभी डच नोबेल पुरस्कार भी कहा जाता है, से सम्मानित किया गया है? करेक्ट आंसर है ऑप्शन फोर्थ जाइता गुप्ता को। नेक्स्ट क्वेश्चन, 2011 की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा भारत का सबसे कम आबादी वाला राज्य है? करेक्ट आंसर है ऑप्शन सेकंड सिक्किम। सर्वाधिक जनसंख्या है उत्तर प्रदेश की और सबसे कम जनसंख्या वाला राज्य है सिक्किम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के निम्नलिखित में से कौन से भाग का संबंध राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों से है? करेक्ट आंसर है ऑप्शन सेकंड भाग चार। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी भी टेनिस खेल में यदि दोनों खिलाड़ी एक खेल में तीन तीन अंक जीतते हैं अर्थात स्कोर चालीस चालीस है तो इसे रिक्त स्थान कहा जाता है। करेक्ट आंसर है option second deuce. Next question है, अठारह सौ छियासठ में एक अंग्रेज वैज्ञानिक जॉन न्यूलैंड्स ने तत्कालीन ज्ञात तत्वों को रिक्त स्थान के क्रम में व्यवस्थित किया। इसे न्यूलैंड के अष्टक नियम के नाम से जाना जाता है। करेक्ट आंसर है ऑप्शन थर्ड बढ़ते परमाणु द्रव्यमान के क्रम में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हॉर्नबिल उत्सव में निम्नलिखित में से कौन सी मूल जनजातियां अपनी संस्कृति और परंपराओं का प्रदर्शन करती है? करेक्ट आंसर है option first Naga. Next question, Mundari नृत्य का संबंध निम्नलिखित में से किस राज्य से है? करेक्ट आंसर है option third Jharkhand. Next question, हरित क्रांति की शुरुआत 1965 में हुई और रिक्त स्थान पंचवर्षीय योजना 1961 से छियासठ के बीच थी। तो तृतीय पंचवर्षीय योजना में हरित क्रांति की शुरुआत हुई थी। यहाँ सन भी याद रखेंगे 1965 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के उत्तर पश्चिम में निम्नलिखित में से किस देश की सीमा लगती है? करेक्ट आंसर है ऑप्शन फर्स्ट अफगानिस्तान और पाकिस्तान की। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा मौर्यकालीन शिलालेख वर्तमान भारत में स्थित नहीं है? करेक्ट आंसर है option first Kandahar. Next question है, किस भारतीय नृत्य कलाकार ने छऊ नृत्य के लिए वो 2018 में संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार जीता? करेक्ट आंसर है option four Tapan Kumar Patnaik. Next question है, 2026 एशियाई खेलों की मेजबानी निम्नलिखित में से कौन सा देश करेगा? करेक्ट आंसर है option first Japan. Next question, Pandit Ravishankar किस वाद्य यंत्र के वादक थे? करेक्ट आंसर है option four sitar. Next question है, 2023 में कृषि और किसान कल्याण मंत्रालय ने एक पीएम किसान आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस चैटबॉट रिक्त स्थान लॉन्च किया है, जो किसानों को पीएम किसान योजना से संबंधित उनकी शिकायतों के लिए एक ही जगह पर समाधान प्रदान करेगा। करेक्ट आंसर है option fourth Kisan e Mitra. Next question है, यहाँ से देखिए maths के क्वेश्चन स्टार्ट होंगे। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, दो वर्षों के लिए एक निश्चित ब्याज दर पर मूलधन पर साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज क्रमशः बारह हज़ार आठ सौ रुपये और चौदह हज़ार चार सौ रुपये है, मूलधन कितना होगा। यहाँ पर देखिए साधारण ब्याज बारह हज़ार आठ सौ है दो वर्ष का और चक्रवृद्धि ब्याज चौदह हज़ार चार सौ। तो पहले दो वर्ष का आप एस आई और सी आई यहाँ पर सेट कर लेंगे, S I and C I. देखिए फर्स्ट ईयर और यहाँ पर सेकेंड ईयर। साधारण ब्याज तो प्रत्येक वर्ष समान होता है, तो जब दो वर्ष का साधारण ब्याज बारह हज़ार आठ सौ तो एक वर्ष का जब भाग करेंगे दो से तो यहाँ छः हज़ार सॉरी छः हज़ार चार सौ होगा। तो एक वर्ष का साधारण ब्याज छः हज़ार चार सौ, दूसरे वर्ष भी छः हज़ार चार सौ, ये टोटल हो जाएगा बारह हज़ार आठ सौ रुपये दो वर्ष का एस आई. सी आई यहाँ पर देखिए पहले वर्ष के लिए तो समान ही होता है, पहले वर्ष का साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज समान होता है। दूसरे वर्ष का यहाँ पर वृद्धि हो जाती है तो यहाँ तो चौंसठ सौ लिखेंगे ज्यों का त्यों ये रहेगा। अब यहाँ पर देखिए ये तो बारह हज़ार आठ सौ हो गया दोनों को जोड़ने पर, लेकिन यहाँ चौदह हज़ार चार सौ है, तो चौदह हज़ार चार सौ में जब बारह हज़ार आठ सौ माइनस करेंगे तो यहाँ पर जो अतिरिक्त होगा उसको यहाँ पर लिखना होगा। तो यहाँ पर देखिए वैल्यू बचेगी, अतिरिक्त वैल्यू ये सोलह सौ, यहाँ पर सोलह सौ होगी। जब तीनों को जोड़ेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा चौदह हज़ार चार सौ। ये दो वर्ष का सी आई हो गया। अब देखिए सोलह सौ किस रेट से होगा, तो चौंसठ सौ का सोलह सौ कितने परसेंट है, तो आपको परसेंट निकाल लेना है। तो जब परसेंट निकालेंगे तो यहाँ पर देखिए सोलह सौ चौंसठ सौ का कितने परसेंट है, तो यहाँ सोलह सौ बटे चौंसठ सौ इंटू हंड्रेड, डबल जीरो से डबल जीरो कैंसिल आउट कर देंगे। फिर सोलह एक कम सोलह, यहाँ पर सौ होगा, सोलह चौको चौंसठ, यहाँ पर चार से कैंसिल आउट करेंगे तो पच्चीस बार जाएगा, अर्थात रेट हो जाएगी पच्चीस परसेंट, पच्चीस परसेंट रेट होगा। तो आपको रेट ही फाइंड करना था पहले। अब देखिए दो वर्ष का यदि परसेंट में एस आई निकालें अर्थात साधारण ब्याज, तो देखिए दो इंटू पच्चीस करेंगे तो पचास परसेंट हो जाएगा। दो वर्ष का एस आई पचास परसेंट होगा, और जो कि यहाँ पर दिया है पचास परसेंट की वैल्यू, तो लिखेंगे पचास परसेंट बराबर बारह हज़ार आठ सौ, फिफ्टी परसेंट की वैल्यू यहाँ पर दिया है। आपको निकालना है हंड्रेड परसेंट की, क्योंकि लास्ट में कह रहा है कि मूलधन कितना है, तो आपको सौ परसेंट निकालना था। तो सौ परसेंट जब निकालना है तो पचास में दो का गुणा करेंगे, तो यहाँ भी दो का गुणा करेंगे तो एक सौ अट्ठाईस दूनी होता है दो सौ छप्पन और डबल जीरो, तो मतलब पच्चीस हज़ार छः सौ हो जाएगा मूलधन। इसका ऑप्शन नंबर सेकंड करेक्ट है। तो आपको इसी तरह सॉल्व करना है। पहले आप रेट फाइंड कर लेंगे, रेट के बाद दो वर्ष का एस आई परसेंटेज में फाइंड करेंगे तो फिफ्टी परसेंट, और ये वैल्यू दिया है बारह हज़ार आठ सौ के प्रश्न में, तो इसी से आपको हंड्रेड परसेंट फाइंड कर देना है। प्रिंसिपल हमेशा हंड्रेड परसेंट होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि किसी ड्रेस का मूल्य आठ सौ रुपये से घटाकर सात सौ बीस रुपये कर दिया जाता है तो ड्रेस के मूल्य में हुई प्रतिशत कमी कितनी है? यहाँ पर पहले देखिए मूल्य आठ सौ था और घटा करके कर दिया गया सात सौ बीस, तो यहाँ पर देखिए कमी होगी, यहाँ पर घटाएंगे जब आपस में तो अस्सी की, अस्सी रुपये कमी होगी। लेकिन यहाँ पर प्रतिशत पूछ रहा है कि प्रतिशत कमी कितनी, तो अस्सी ऊपर लिखेंगे, अस्सी कमी हुई, आठ सौ में कमी हुई तो आठ सौ नीचे होगा, इंटू होगा हंड्रेड। अब यहाँ पर कैंसिल आउट कर देंगे, देखिए डबल जीरो से डबल जीरो कैंसिल आउट, आठ एक कम आठ, आठ धाम अस्सी, अर्थात प्रतिशत कमी होगी दस परसेंट की। इसका ऑप्शन नंबर थर्ड करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तीन व्यक्तियों की वर्तमान आयु का अनुपात तीन अनुपात पाँच अनुपात सात है। छः वर्ष पहले उनकी आयु का योग सतासी था, तो उनकी वर्तमान आयु वर्षों में कितनी कितनी होगी? पहले तो यहाँ पर अनुपात लिख लेते हैं, तीन व्यक्तियों की आयु का अनुपात। तो देखिए वर्तमान में दिया हुआ है तीन अनुपात पाँच अनुपात सात, ये अनुपात में ये वैल्यू दी हुई है। अब देखिए यहाँ पर कह रहा है कि छः वर्ष पहले उनकी आयु का योग सतासी था, तो तीन तीनों व्यक्तियों का वर्तमान में आयु का योग निकालेंगे तो छः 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 तीनों में वृद्धि कर देंगे, अर्थात सतासी प्लस छः त्रिक अठारह, तो तीनों में वर्तमान आयु का योग आ जाएगा टोटल आठ सात पंद्रह की पाँच, यहाँ पर आठ एक नौ एक दस, एक सौ पाँच वर्ष हो जाएगा तीनों का वर्तमान आयु। लेकिन यहाँ पर अनुपात में देखिए तो अनुपात में हो रहा है सात पाँच बारह तीन पंद्रह, अनुपात में योग हो रहा है पंद्रह, पंद्रह अनुपात की वैल्यू एक सौ पाँच की हो जाएगी, तो पंद्रह एक कम पंद्रह, पंद्रह सत्ते एक सौ पाँच, एक अनुपात की वैल्यू सात। लेकिन कह रहा है कि तीनों व्यक्ति की आयु वर्तमान में कितनी कितनी है, तो सात का गुणा आपको करना होगा तीनों में, तो फर्स्ट की हो जाएगी सात एक इक्कीस वर्ष, फिर सात पना पैंतीस वर्ष सेकंड की, और सात सता उनचास वर्ष थर्ड की, तो आपको इक्कीस पैंतीस उनचास ऑप्शन नंबर थर्ड में यहाँ पर दिया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाईस विद्यार्थियों की एक कक्षा का औसत भार बयालीस किलोग्राम है। यदि कक्षा में तैंतीस किलोग्राम और उनतालीस किलोग्राम भार के दो नए विद्यार्थी शामिल हो जाते हैं तो चौबीस विद्यार्थियों को नया औसत भार कितना होगा? आपको नया एवरेज फाइंड करना, न्यू एवरेज। तो यहाँ पर ध्यान रखेंगे बाईस विद्यार्थियों का औसत बयालीस है, तो कुल भार यहाँ पर निकालेंगे तो बाईस इंटू बयालीस कर देते हैं, और प्लस दो विद्यार्थी और शामिल होते हैं तैंतीस और उनतालीस किलोग्राम, तो तैंतीस प्लस यहाँ उनतालीस, अभी दो विद्यार्थी और जोड़ लेंगे, टोटल विद्यार्थी हो गए चौबीस, तो चौबीस से भाग कर देंगे। अब देखिए यहाँ पर तैंतीस और उनतालीस जोड़ने पर यहाँ पर बहत्तर हो जाएगा, और ये वैल्यू यहाँ पर देखिए बाईस इंटू बयालीस ही लिखेंगे, तो पहले तीन से कैंसिल आउट कर लेते हैं, तीन अट्ठे चौबीस, यहाँ पर चौदह त्रिक बयालीस और यहाँ पर चौबीस तिहाई बहत्तर, ये सिंप्लीफाई कर लेंगे। अब देखिए चौदह बाईस का जब गुणा करेंगे तो यहाँ पर तीन सौ आठ आएगा, चौदह दूनी अट्ठाईस, चौदह दूनी अट्ठाईस दो तीस, तीन सौ आठ प्लस यहाँ पर चौबीस ही बचेगी क्योंकि बहत्तर को कैंसिल आउट किए थे तीन से, तो यहाँ पर प्लस चौबीस और डिवाइड बाई यहाँ आठ हो गया। ये सिंप्लीफाई इस तरह कर लेना है। अब तीन सौ आठ और चौबीस जब जोड़ेंगे तो यहाँ तीन सौ बत्तीस हो जाएगा और डिवाइड करना है आठ से, तो देखिए दशमलव में वैल्यू आएगी आठ चौक बत्तीस, फिर यहाँ पर एक बारह हुआ तो आठ एक कम आठ, फिर यहाँ पर चार चालीस हुआ तो फिर आठ पंचे चालीस, अर्थात इकतालीस दशमलव पाँच किलोग्राम औसत भार आएगा सभी विद्यार्थियों का। ऑप्शन नंबर फर्स्ट करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी के पास नाशपाती और आड़ू दस अनुपात तेरह के अनुपात में है। सेलीन के पास नाशपाती और आड़ू सात अनुपात नौ के अनुपात में है। विक्रम के पास नाशपाती और आड़ू पाँच अनुपात सात के अनुपात में है। तो किसके पास नाशपाती और आड़ू अधिक अनुपात में है? तो यहाँ पर देखिए, पहले तीनों का लिख लेंगे। पृथ्वी का यहाँ पर दिया हुआ है दस अनुपात तेरह, मतलब दस बटे तेरह, ये फ्रैक्शन दी हुई है। और सेलीन का यहाँ पर दिया है फ्रैक्शन में सात अनुपात नौ, सात अनुपात नौ। और यहाँ पर देखिए विक्रम के पास दिया हुआ है भिन्न फ्रैक्शन दिया है पाँच अनुपात सात। आपको ये पता करना है कि सबसे बड़ी भिन्न कौन है, क्योंकि अधिक यहाँ पर अनुपात पूछ रहा है। तो तिर्यक गुणा करेंगे पहले दस नाइन नब्बे, यहाँ पर नब्बे हुआ और तेरह सते इक्यानवे, तो यहाँ पर देखिए इक्यानवे ये बड़ा है तो इसको छोड़ देंगे। अब ये भिन्न और इन भिन्न दो में तुलना करना है, तो यहाँ भी तिर्यक गुणा कर लेंगे। देखिए यहाँ पर सात बटे नौ है और ये पाँच बटे सात, तो देखिए सात सता उनचास और यहाँ पर नौ पना पैंतालीस, तो उनचास बड़ा है अर्थात ये ये बड़ी होगी, इसको छोड़ देंगे। तो अधिकतम है सबसे बड़ा अनुपात सात बटे नौ, जो कि सेलीन, यहाँ पर सेलीन था, तो ऑप्शन नंबर थर्ड करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पर देखिए सिंप्लीफिकेशन क्वेश्चन है, तो ये आपको इतना ब्रैकेट पहले अलग सॉल्व करना है, इस ब्रैकेट को अलग, क्योंकि यहाँ पर देखिए ये ब्रैकेट बिग ब्रैकेट होना चाहिए। तो यहाँ पर देखिए बीस में आठ घटाएंगे बारह और अड़तालीस में बारह माइनस करेंगे तो यहाँ छत्तीस, और फिर ये डिवाइड का सिंबल है तो डिवाइड बाय, और यहाँ पर चार तीन बारह, तो छत्तीस में बारह से जब भाग करेंगे तो तीन बार जाएगा, अतः इसका विकल्प सेकंड करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक कुर्सी का अंकित मूल्य उसके क्रय मूल्य से बीस परसेंट अधिक है। यहाँ पर देखिए क्रय मूल्य तो हमेशा हंड्रेड परसेंट होता है, यहाँ पर लिख लेते हैं, लेकिन अंकित मूल्य का मतलब मार्केट प्राइस है, वो क्रय मूल्य से बीस परसेंट अधिक है। यहाँ पर देखिए तो एक सौ बीस परसेंट हो जाएगा मार्केट प्राइस। अब आपको यहाँ पर सेलिंग प्राइस निकालना है, तो कह रहा है कि यदि वह बीस रुपए की छूट दे, तो अब एक सौ बीस में जब बीस रुपए की छूट देगा एक सौ बीस परसेंट में, तो यहाँ पर एक सौ बीस परसेंट माइनस बीस, यही हो जाएगा सेलिंग प्राइस। ये कह रहा है इसके बाद दो सौ बीस रुपये में बेचता है, तो ये तो यहाँ पर सेलिंग प्राइस हो गई एक सौ बीस परसेंट और माइनस बीस, यहाँ पर कर रहा है बीस माइनस में, और बराबर ये दिया है दो सौ बीस रुपये के। आपको ये बीस बराबर निकालना होगा पहले कि ये कितने परसेंट है। तो देखिए यहाँ पर बीस को पक्षांतर कर देंगे तो एक सौ बीस परसेंट बराबर हो जाएगा दो सौ चालीस, क्योंकि ये जुड़ेगा उस साइड जाएगा, तो एक सौ बीस एक कम एक सौ बीस, एक सौ बीस दूनी दो सौ चालीस, यानी यहाँ पर एक परसेंट की वैल्यू दो। अब दो बराबर जब एक परसेंट है तो आपको निकालना है बीस बराबर कितने परसेंट होगा, तो यहाँ पर दस का गुणा करना होगा, दो दहम बीस, तो यहाँ भी दस का गुणा कर देंगे तो यहाँ दस परसेंट हो जाएगा, मतलब बीस का अर्थ हो जाएगा दस परसेंट। तो आपको ये दस परसेंट यहाँ माइनस करना होगा। एक सौ बीस में जब दस परसेंट घटाएंगे तो यहाँ एक सौ दस परसेंट वैल्यू बचेगी। प्रतिशत में ही आपको पता करना है। सीपी है हंड्रेड परसेंट और यहाँ पर एसपी है एक सौ दस परसेंट, तो देखिए दस परसेंट ज़्यादा है अर्थात लाभ होगा। लास्ट में पूछ रहा है कि तो लाभ प्रतिशत कितना होगा, तो दस परसेंट का लाभ होगा, क्योंकि क्रय मूल्य से जितना अधिक होता है विक्रय मूल्य उतना ही लाभ कहलाता है, तो प्रतिशत में दस प्रतिशत। ये आपको एक्स्ट्रा पहले करना होगा अतिरिक्त काम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विक्रम ने एक परीक्षा में बत्तीस प्रतिशत अंक प्राप्त किए और पंद्रह अंकों से अनुत्तीर्ण हो गया। यहाँ पर देखिए अनुत्तीर्ण हुआ तो प्लस कर लेंगे पंद्रह, मतलब बत्तीस परसेंट और प्लस पंद्रह करेंगे। यहाँ पर कम है तो प्लस करते हैं, अधिक है तो माइनस। यदि वह संतावन प्रतिशत अंक प्राप्त करता है तो यहाँ पर लिख लेंगे बराबर संतावन परसेंट, तो उत्तीर्ण होने के लिए आवश्यक अंकों से दस अंक अधिक मिलते हैं, तो यहाँ दस अंक माइनस कर लेंगे। अधिक में माइनस करते हैं, कम में प्लस। अब यहाँ से देखिए कह रहा है कि परीक्षा में उत्तीर्ण होने के लिए कितने अंक होने चाहिए, तो उत्तीर्ण होने के लिए या तो इस वाली वैल्यू को आप फाइंड कर लें या फिर इस वैल्यू को, दोनों में से कोई भी वैल्यू आप फाइंड कर सकते हैं। पहले एक परसेंट की निकालेंगे तो संतावन को इधर पक्षांतर करेंगे तो बत्तीस माइनस जब संतावन करेंगे तो माइनस पच्चीस परसेंट बचेगी वैल्यू। और यहाँ पर जब पंद्रह को उधर ले जाएंगे तो पंद्रह दस पच्चीस माइनस का पच्चीस हो जाएगा, क्योंकि ये माइनस पंद्रह और माइनस दस दोनों जुड़ेंगे तो माइनस पच्चीस। यहाँ से माइनस माइनस कैंसिल आउट, पच्चीस एक कम पच्चीस, यहाँ पर पच्चीस एक कम पच्चीस, एक परसेंट की वैल्यू यहाँ पर एक प्राप्त हो गई। आपको निकालना है कि उत्तीर्ण होने के लिए कितने अंक चाहिए, तो जब उत्तीर्ण का आपको अंक निकालना होगा तो आप कोई भी एक वैल्यू ले सकते हैं, या तो इस वाली वैल्यू को या फिर ये वाली वैल्यू, दोनों। तो फर्स्ट वाली वैल्यू से निकाल लेते हैं बत्तीस परसेंट और प्लस पंद्रह। अब ये प्रतिशत को आप संख्या में कन्वर्ट करेंगे तो एक परसेंट की जब एक है तो बत्तीस परसेंट की बत्तीस ही होगी, तो बत्तीस और प्लस पंद्रह करेंगे तो यहाँ पर उत्तीर्ण होने का अंक हो जाएगा सैंतालीस अंक। तो इसका ऑप्शन नंबर थर्ड करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सोनू अकेले एक मेज को 125 दिनों में बना सकता है, जबकि मोनू अकेले इसे 250 दिनों में बना सकता है। तो यहाँ पर देखिए आगे कह रहा है कि मोनू काम शुरू करता है और 75 दिनों तक काम करता है और सोनू शेष काम कितने दिनों में पूरा कर सकता है। तो यहाँ पर पहले देखिए अलग अलग लिख लेंगे। सोनू अकेले 125 दिनों में काम करता है किसी काम को, तो यहाँ पर सोनू का लिख लेंगे 125 दिन, और मोनू इसे करता है 250 दिनों में, तो मोनू का यहाँ पर लिख लेते हैं एक 250। अब 125 और 250 का एलसीएम यहाँ पर फाइंड कर लेंगे तो 250 ही आएगा एलसीएम, तो टोटल वर्क हो जाएगा 250। अब सोनू की इस एफिशिएंसी निकालना है कार्य क्षमता, तो 125 से 250 में भाग करेंगे तो दो बार जाएगा। मोनू की कार्य क्षमता निकालना है तो 250 से 250 में भाग करेंगे तो एक बार जाएगा। अब कह रहा है कि देखिए मोनू काम शुरू करता है और 75 दिनों तक करता है, तो मोनू देखिए यहाँ पर स्पीड एक है और 75 दिनों तक काम करेगा एक ही कार्य क्षमता से, तो यहाँ पर 75 काम हो जाएगा। तो 250 में जब 75 माइनस कर देंगे तो यहाँ पर 175 काम शेष बचेगा, जो कि करेगा आप कौन, सोनू करेगा, और सोनू अपनी कार्य क्षमता से करेगा। तो देखिए सोनू शेष काम कर रहा है 175 अपनी कार्य क्षमता से, अर्थात दो है कार्य क्षमता। तो देखिए कितने दिनों में करेगा, तो दो एक कम दो, यहाँ पर देखिए दो सत दो अट्ठे सोलह, फिर इसके बाद एक पंद्रह हुआ तो दो सत्ते चौदह, फिर एक बचा दस हुआ, दो पंचे दस। तो ये सोनू शेष काम को सतासी दशमलव पाँच दिन में पूरा कर देगा। इसका आंसर होगा option number fourth. Next question है, तेरह विद्यार्थियों के औसत अंक 130 थे, लेकिन बाद में पाया गया कि एक विद्यार्थी के अंक गलती से 32 के स्थान पर 23 दर कर, दर्ज कर लिए गए थे। उनके अंक का सही औसत ज्ञात करें। यहाँ पर देखिएगा, पहले औसत था 130, लेकिन एक विद्यार्थी को 32 के स्थान पर 23 अंक दे दिया गया, तो मतलब कितने अंक कम हो गए, तो अंकों में कमी आएगी, जब घटाएंगे तो नौ, नौ अंक कम। तो एवरेज में औसत में कितनी कमी आएगी, यहाँ पर लिखेंगे औसत में कमी। आपको औसत में कमी निकालना है, तो औसत में कमी निकालना है तो 9 अंक कमी है, लेकिन 13 विद्यार्थी हैं तो 13 में कमी होगी, तो भाग करेंगे 13 से। तो देखिए दशमलव में आएगा, जब भाग करेंगे तो जीरो पॉइंट यहाँ पर सिक्स नाइन, यहाँ पर कमी होगी जीरो पॉइंट सिक्स नाइन की। तो यदि कमी हो रही तो आपको सही औसत निकालना है। जब लास्ट में कह रहा है कि उनके अंक का सही औसत क्या है, तो जब आप सही औसत निकालेंगे तो सही औसत के लिए ये जो पुराना औसत दिया है 130, इसमें आपको प्लस कर देना है जितने औसत की कमी है, तो 0.69 आप प्लस करेंगे 130 में, तो यहीं पर इसका आंसर आ जाएगा 130.69। तो इसका आंसर होगा option number third. Next question है 2016 भागे चार प्लस बत्तीस गुणे छः माइनस छब्बीस गुणे तीन का मान क्या होगा। देखिए यहाँ पर तीन खंड है, तीनों खंड अलग अलग सॉल्व कर लेंगे। अब 2016 में जब 4 से भाग करेंगे तो यहाँ पर वैल्यू आ जाएगी, यहाँ पर आप भाग कर लेंगे 504 आएगा। फिर प्लस बत्तीस इंटू छः करना तो छः दूनी बारह, छः त्रिक अठारह के उन्नीस, एक सौ बानवे, और फिर माइनस करना छब्बीस तिहाई अठहत्तर। अब यहाँ पर देखिए आपस में दोनों को जोड़ लेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा छः सौ छियानवे, जोड़ने पर आएगा छः सौ छियानवे, माइनस यहाँ पर अठहत्तर करेंगे तो वैल्यू आएगी, देखिए जब आप आपस में घटाएंगे तो 618 प्राप्त होगा। इसका विकल्प सेकंड करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंकित एक वस्तु को 10% की हानि पर बेचता है। देखिए यहाँ पर यदि सीपी 100% है तो 10% की यदि हानि होगी तो एसपी हो जाएगा 90%। फर्स्ट कंडीशन पर देखिए अब एसपी 90% हो गया। सेकंड कंडीशन आगे देखिएगा, यदि वह इसे 30% कम मूल्य पर खरीदता, देखिए पहले 100 में खरीद रहा था, यदि 100 में 30% कम करेंगे तो 70, तो नया सीपी हो जाएगा यहाँ पर देखिए 70, सीपी 70%, और इसे छब्बीस रुपये कम में बेचता तो उसे 10% का लाभ होता। अब यहाँ पर 70 में 10% का लाभ, तो 70 का यदि 10% निकालें तो देखिए 70 का 10% होगा 7, क्योंकि प्रतिशत डबल जीरो रिमूव कर देगा, सात एक कम सात, तो आप इसमें 7 जोड़ेंगे 70 में तो एसपी हो जाएगा नया एसपी, यहाँ पर विक्रय मूल्य सतहत्तर, सतहत्तर परसेंट होगा। लेकिन यहाँ पर देखिए छब्बीस रुपये कम में बेच रहा है, तो पुराना विक्रय मूल्य तो 90% है और नया विक्रय मूल्य 77% है, दोनों का जब डिफरेंस निकालेंगे तो यहाँ पर 13% आएगा। यही 13% की वैल्यू दिया है छब्बीस रुपये की, क्योंकि दोनों विक्रय मूल्यों का अंतर छब्बीस रुपये है।
तो तेरह एक कम तेरह, तेरह दूनी छब्बीस, एक परसेंट की वैल्यू दो हो जाएगी। अब कह रहा है कि वस्तु का क्रय मूल्य कितना है, तो स्टार्टिंग में देखिए सौ परसेंट था, आपको सौ परसेंट की निकालना है। तो जब एक परसेंट की दो है तो सौ परसेंट की निकालना है, तो सौ इंटू दो करेंगे तो दो सौ हो जाएगा वस्तु का क्रय मूल्य। इसका ऑप्शन नंबर फर्स्ट करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, पैंतीस घात उनतीस को दस से भाग देने पर शेषफल कितना होगा। यहाँ पर देखिए पैंतीस की घात में उनतीस है और इसको 10 से डिवाइड करना है, तो देखिए उनतीस में पहले चार से भाग करते तो चार सत्ते अट्ठाईस, शेष एक बच रहा है, तो आपको पाँच की घात में एक लगाना है। तो देखिए पाँच की पावर एक लगाएंगे तो शेष पाँच ही बचेगा। फिर आपको दस से भाग करने की जरूरत नहीं है क्योंकि ये दस से छोटा मान है, तो अतः शेष पाँच ही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, एक बस अपने निर्धारित समय से साठ मिनट देरी से रवाना होती है। साठ मिनट का मतलब यहाँ पर एक घंटा से है, और लेकिन तीन सौ किलोमीटर दूर स्थित गंतव्य तक समय पर पहुंचने के लिए उसकी सामान्य चाल में दस किलोमीटर प्रति घंटा की वृद्धि कर दी जाती है। तो बस की सामान्य चाल कितनी है? यहाँ पर देखिएगा, सबसे पहले यहाँ पर देखिए टोटल डिस्टेंस दिया है तीन सौ किलोमीटर, यहाँ दूरी डिस्टेंस आपका दिया है तीन सौ किलोमीटर, और इसको देखिए शॉर्टकट तरीके से लगाते हैं। यहाँ पर वृद्धि कर रहा है कितने की, दस किलोमीटर प्रति घंटा की, तो यहाँ पर दस लिख लेते हैं। और यहाँ पर देरी से चल रहा है साठ मिनट देरी, तो साठ मिनट का मतलब होता है एक घंटे। अब आप यहाँ पर दस दस वृद्धि करते जाइए और यहाँ पर एक एक वृद्धि करते जाएंगे, तो देखिए दस से बीस हो जाएगा, बीस दस तीस हो जाएगा, तीस दस चालीस, यहाँ पर एक बढ़ाएंगे तो दो, यहाँ पर एक बढ़ाएंगे तीन, फिर इसके बाद एक बढ़ाएंगे चार, और ये तब तक करेंगे जब तक तिर्यक गुणा करने पर तीन सौ ना आ जाए। तो अभी देखिए यहाँ पर तीस चौक एक सौ बीस होता है, चालीस अभी तो इसमें आएगा नहीं, तो इसलिए आगे देखिएगा इसको पचास करेंगे, दस और बढ़ाएंगे, यहाँ पर एक बढ़ाएंगे पाँच, यहाँ पर इसको साठ करेंगे, यहाँ पर छः। अब देखिए यहाँ पर तिर्यक गुणा करने पर तीन सौ आ जाएगा, पचास छक्का तीन सौ होता है, साठ पंचे तीन सौ। अब कह रहा है कि बस की सामान्य चाल कितनी है, यदि दस किलोमीटर वृद्धि प्रति घंटा वृद्धि न करे तो सामान्य चाल थी पचास किलोमीटर प्रति घंटा, क्योंकि जब दस बढ़ाया तब यहाँ पर हो गई चाल उसकी साठ किलोमीटर प्रति घंटा, तो वो पचास किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से सामान्य चाल होगी। इसका ऑप्शन नंबर थर्ड करेक्ट है। तो उसको छः घंटे लग रहे हैं। यदि वो चाल बढ़ा देता है साठ किलोमीटर प्रति घंटा से तो वो पाँच घंटे में ही पहुंच जाएगी, इसीलिए साठ मिनट देरी से रवाना होती है। आपको ये लगाने का इसका तरीका है, ये याद रखिएगा, शॉर्टकट तरीका। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक गोले की त्रिज्या तीन दशमलव पाँच सेंटीमीटर है, गोले का कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल कितना है। यहाँ पर देखिए गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है फोर पाई आर स्क्वायर, और इसी में आपको वैल्यू पुट कर देना है। तो देखिए चार इंटू पाई की वैल्यू बाईस बटे सात हो गई, इंटू आर की वैल्यू यहाँ पर दिया है त्रिज्या देखिए तीन दशमलव पाँच, तो तीन दशमलव पाँच इंटू तीन दशमलव पाँच, यहाँ दो बार गुणा करेंगे क्योंकि आर स्क्वायर है इसलिए।
अब देखिए इसमें कैंसिल आउट कर देते हैं, सात एक कम सात, सात पना पैंतीस, यहाँ पर जीरो पॉइंट फाइव आएगा। अब देखिए मल्टीप्लाई करना है तो आपको बाईस पंचे एक सौ दस इसका पहले गुणा कर लेंगे और एक जीरो दशमलव एक अंक के बाद अर्थात ग्यारह आ गया, फिर गुणे यहाँ पर चार और पैंतीस का तीन पॉइंट फाइव का गुणा करेंगे तो यहाँ पर वैल्यू आ जाएगी, आप मल्टीप्लाई कर लेंगे एक सौ चालीस आएगा, पैंतीस चौको एक सौ चालीस, फिर दशमलव एक अंक के बाद लगा तो यहाँ दशमलव लगाएंगे, अर्थात ग्यारह इंटू चौदह इसका उत्तर होगा। तो चौदह एक कम चौदह की चार, फिर चौदह एक कम चौदह एक पंद्रह, एक सौ चौवन सेंटीमीटर स्क्वायर होगा क्योंकि पृष्ठीय क्षेत्रफल है, तो इसका ऑप्शन नंबर सेकंड करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, एक्स वन, एक्स टू और एक्स थ्री एक काम को क्रमशः नब्बे, पैंतालीस और सड़सठ पॉइंट फाइव दिनों में पूरा कर सकते हैं। तो तीनों एक साथ काम मिलकर शुरू करते हैं, लेकिन एक्स टू ने काम पूरा होने से तेरह दशमलव पाँच दिन पहले ही काम छोड़ दिया, तो काम कितने दिनों में पूरा हुआ। यहाँ पर देखिए पहले तीनों वैल्यू यहाँ पर लिख लेते हैं। एक्स वन किसी काम को नब्बे दिन में कर सकता है, एक्स टू उसी काम को पैंतालीस दिन में, और एक्स थ्री का यहाँ पर दिया हुआ है टाइम सड़सठ पॉइंट फाइव। अब ये दशमलव में दिया है देखिए, तो यहाँ पर क्या करेंगे, दशमलव रिमूव कर देते हैं तो बटे हो जाएगा दस, इस छः सौ पचहत्तर बटे दस। अब तीनों का एलसीएम निकालना है तो यहाँ पर देखिए एलसीएम आप लेंगे नब्बे, पैंतालीस और छः सौ पचहत्तर, तो एलसीएम ही टोटल वर्क हो जाएगा। तो यहाँ पर जब आप एलसीएम लेंगे तो एलसीएम आएगा तेरह सौ पचास। अब आपको नब्बे में से भाग करेंगे तेरह सौ पचास में तो एक्स वन की कार्य क्षमता आ जाएगी, तो यहाँ पर पंद्रह आएगी, भाग करके आप देख लेंगे। फिर पैंतालीस से जब भाग करेंगे तो यहाँ पर तीस आ जाएगी, और छः सौ पचहत्तर बटे दस से भाग करेंगे तेरह सौ पचास में, यहाँ पर देखिए तेरह सौ पचास है और यहाँ छः सौ पचहत्तर बटे दस, तो ये तो दो बार, सॉरी यहाँ छः सौ पचहत्तर है, छः सौ पचहत्तर बटे दस, छः सौ पचहत्तर दूनी तेरह सौ पचास और दस दूनी बीस, यहाँ पर इसकी कार्य क्षमता आ जाएगी बीस। इस तरह से तीनों की आपको कार्य क्षमता निकाल लेना है। अब आगे देखिए यहाँ पर कह रहा है कि तीनों मिलकर एक साथ काम शुरू किया, लेकिन एक्स टू ने काम पूरा होने से तेरह दशमलव पाँच दिन पहले छोड़ दिया। तो यदि एक्स टू छोड़ेगा तो ये दो लोग ये करेंगे तो जो बचा हुआ है तो यहाँ पर तेरह दशमलव पाँच दिन करेंगे, तो लेकिन अपनी स्पीड से करेंगे, तो पंद्रह बीस स्पीड पैंतीस हो गई और पैंतीस इंटू तेरह दशमलव पाँच करेंगे तो देखिए काम कितना हो जाएगा। तो यहाँ पर पैंतीस की कार्य क्षमता से तेरह दशमलव पाँच दिन जब करेंगे तो यहाँ पर काम होगा चार सौ बहत्तर पॉइंट फाइव। ये आप गुणा कर लेंगे तो चार सौ बहत्तर पॉइंट फाइव काम कर लेंगे। तो यहाँ पर माइनस कर लेते हैं चार सौ बहत्तर पॉइंट फाइव, तो देखिए शेष काम जो बचेगा वो तीनों लोग किए होंगे साथ में। तो यहाँ पर जब माइनस करेंगे तो आपको वैल्यू मिल जाएगी, आप यहाँ पर घटा लेंगे तो माइनस करने पर आएगा आठ सौ सतहत्तर पॉइंट फाइव। ये शेष काम है और शेष काम तीनों लोग करेंगे और तीनों की कुल कार्य क्षमता यहाँ पर जोड़ लेते हैं, तीनों की कार्य क्षमता। तो यहाँ पर देखिए आठ सौ सतहत्तर पॉइंट फाइव और डिवाइड बाई तीस बीस पचास, पचास दस साठ पाँच पैंसठ, पैंसठ से आपको भाग करना है। तो यहाँ पर एक्स वन, एक्स टू और एक्स थ्री ये तीनों मिल करके काम किए हैं।
तो देखिए यहाँ पर डिवाइड करने पर वैल्यू प्राप्त होगी, जब आप यहाँ पर भाग करेंगे तो तेरह दशमलव पाँच ही प्राप्त होगा। और ये तेरह दशमलव पाँच काम हो गया, ए, सॉरी तेरह दशमलव पाँच दिन यहाँ पर हो गए जब तीनों मिलकर के काम कर रहे थे साथ में, और बचा हुआ काम दो लोग किए थे तेरह दशमलव पाँच दिन में, तो दोनों को आप प्लस कर लेंगे तेरह दशमलव पाँच तेरह दशमलव पाँच तो छब्बीस सत्ताईस आएगा टोटल, क्योंकि तेरह पॉइंट फाइव प्लस तेरह पॉइंट फाइव सत्ताईस दिन में वो काम सम, पूरा समाप्त हुआ। तो ऑप्शन नंबर फोर्थ करेक्ट है। इस तरह आपको फाइंड करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। एक वस्तु का अंकित मूल्य ग्यारह हजार आठ सौ रुपये है और इसका विक्रय मूल्य सतहत्तर सौ अठासी रुपये है, तो वस्तु पर छूट प्रतिशत कितना है? यहाँ पर देखिए अंकित मूल्य दिया है अर्थात मार्केट प्राइस यहाँ पर लिख लेंगे ग्यारह हज़ार आठ सौ और विक्रय मूल्य अर्थात एसपी दिया है यहाँ पर सतहत्तर सौ अठासी। अब जब आप यहाँ पर माइनस करेंगे तो देखिए छूट कितने रुपए की है, तो दोनों को आपस माइनस कर लेंगे, माइनस करने पर आएगा चार हज़ार बारह। तो आपको प्रतिशत छूट निकालना है अर्थात प्रतिशत डिस्काउंट, तो चार हज़ार बारह की छूट है और ये मार्केट प्राइस पर ही छूट दी जाती है, तो बटे हो जाएगा ग्यारह हज़ार आठ सौ और इंटू करेंगे हंड्रेड, डबल जीरो से डबल जीरो कैंसिल आउट। अब एक सौ अठारह से जब भाग करेंगे चार हज़ार बारह में, तो पहले तो देखिए तीन बार जाएगा, फिर अठारह चौक बहत्तर होता है, फिर चार बार जाएगा, अर्थात thirty four point sorry sorry thirty four percent का डिस्काउंट देगा। ऑप्शन नंबर थर्ड करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है चार सौ तिरालीस माइनस दो सौ छब्बीस भागे दो गुणे पाँच का मान कितना होगा? सबसे पहले यहाँ पर आप भाग करेंगे दो सौ छब्बीस में दो से, तो एक सौ तेरह आएगा। अब एक सौ तेरह इंटू पाँच कर लेते हैं यहीं पर, तो यहाँ पर पाँच सौ पैंसठ होगा। अब चार सौ तिरालीस में पाँच सौ पैंसठ माइनस कर देना है, चार सौ तिरालीस माइनस पाँच सौ पैंसठ, तो यहाँ पर देखिए वैल्यू प्राप्त हो जाएगी। तो पाँच में जब तीन घटाएंगे दो, और यहाँ पर छः में चार घटाएंगे दो, और पाँच में चार घटाएंगे एक, और ये माइनस में आएगा क्योंकि छोटी संख्या में बड़ी संख्या घटा रहे हैं, तो माइनस एक सौ बाईस इसका आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक आदमी एक रुपए में पैंतीस आम खरीदता है, तो एक रुपए में कितने आम बेचने पर उसे तीस प्रतिशत की हानि होगी? यहाँ पर सॉरी ये यहाँ पर पूरा प्रश्न है, तीस परसेंट की हानि यहाँ पर पूछ रहा है। तो देखिए यहाँ पर एक फार्म सूत्र होता है, रुपए ऊपर लिखेंगे रुपया और नीचे जस्ट इसके वस्तु लिखते हैं, ये याद रखेंगे आप, और बटे में लिखेंगे hundred plus minus X one. ये एक्स वन लाभ या हानि का प्रतिशत है प्रथम स्थिति में। सेम इसी तरह यहाँ भी लिखते हैं बराबर के साइड रुपया बटे वस्तु, ऊपर रुपए नीचे वस्तु। इस सूत्र में आपको वैल्यू सेट कर लेना है, ये इजी फार्मूला है। बटे hundred plus minus X two, X two लाभ या हानि का प्रतिशत है, प्लस लाभ के लिए और हानि के लिए माइनस का सिंबल लेते हैं। अब देखिए यहाँ पर वैल्यू पुट कर देंगे आप इसी सूत्र में, तो देखिए यहाँ पर कह रहा है कि एक रुपये में पैंतीस आम, तो जब एक रुपये रुपया एक है और वस्तु पैंतीस है तो पैंतीस आम खरीदने पर खरीदता है, तो यहाँ पर ना लाभ है ना हानि फर्स्ट स्थिति में, तो नीचे केवल सौ लिखेंगे बराबर। अब दूसरी स्थिति में कह रहा है कि एक रुपये में कितने आम बेचे, तो एक रुपये में यहाँ पर आम की संख्या यक्स मान लेंगे, बेचे कि तीस परसेंट की हानि, तो सौ में जब तीस घटाएंगे तो यहाँ सत्तर होगा। अब आपस में तिर्यक गुणा कर लेंगे, देखिए एक बटे पैंतीस का सत्तर से गुणा होगा तो इंटू कर देंगे सत्तर बराबर, और सौ का गुणा एक बटे एक्स से करेंगे तो मतलब एक बटे एक्स इंटू हंड्रेड। अब यहाँ पर देखिए पैंतीस एक कम पैंतीस, पैंतीस दूनी सत्तर, फिर दो एक कम दो, यहाँ से पचास दूनी सौ। तो जब आप एक्स की वैल्यू निकालेंगे तो क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो एक्स बराबर आ जाएगा पचास, तो पचास आम बेचने होंगे। ऑप्शन नंबर फर्स्ट करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक निश्चित धनराशि साधारण ब्याज की दर पर दस वर्षों में स्वयं की सात गुनी हो जाती है, तो बीस वर्षों में समान साधारण ब्याज दर पर वह स्वयं की कितनी गुनी हो जाएगी। यहाँ पर देखिए टी टू, यहाँ पर पहला समय टी वन कहलाएगा, यहाँ पर पहले ये एन गुना सात गुना का मतलब एन गुना, ये द्वितीय समय टी टू कहलाएगा, और ये गुना पूछ रहा है तो यहाँ पर हो जाएगा एन टू, दूसरा गुना हो जाएगा एन टू। अब इसमें एक फार्मूला होता है, पहले लिख लेंगे कि टी टू इक्वल टू होता है, यहाँ पर समय द्वितीय समय जो दिया है, यहाँ पर प्रथम गुना जो दिया है एन वन माइनस वन ऊपर करेंगे, और द्वितीय गुना जो दिया है तो उसको नीचे एन टू सॉरी ये जो दूसरा गुना दिया है उसको पहले लिखते हैं ऊपर एन टू माइनस वन एक कम करके, और जो प्रथम ये गुना वाली वैल्यू दिया है उसको नीचे लिखेंगे एन वन माइनस वन, और एन टू में होता है टी वन। इस फार्मूले को आपको याद रखना है। इसी में वैल्यू पुट कर देंगे तो टी टू की वैल्यू देखिए दिया है बीस, तो यहाँ पर वैल्यू लिखेंगे बीस बराबर, और एन टू की फाइंड करना है कितने गुना हो जाएगी, तो एन टू की जगह एन टू लिखेंगे माइनस वन और डिवाइड बाई एन वन की वैल्यू सात है तो सात माइनस एक, और इन टू टी वन की वैल्यू दिया है दस, तो यहाँ पर लिखेंगे दस। अब ये दस एक कम दस, दस दूनी बीस, दो बार जाएगा, सात में एक घटाएंगे छः, छः का गुना दो से करेंगे तो बारह, तो बारह बराबर हो जाएगा N two minus one, minus one इधर ले आएंगे पक्षांतर करेंगे तो ये बारह एक तेरह हो जाएगा, यही एन टू की वैल्यू हो जाएगी, मतलब दूसरा गुना जो दिया है। ऑप्शन नंबर फर्स्ट करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, यहाँ से देखिए ट्वेंटी क्वेश्चन हिंदी के यहाँ पर देखेंगे। दिए गए वाक्यांश के लिए एक सार्थक शब्द ज्ञात करें, वाक्यांश से दो जो संविधान के अनुकूल हो। करेक्ट आंसर है ऑप्शन फोर संवैधानिक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिए गए वाक्य का वह भाग ज्ञात करें जिसमें कोई त्रुटि है, यदि कोई त्रुटि नहीं है तो कोई त्रुटि नहीं है चुने। यहाँ पर देखिए वाक्य है, यह काम चार आदमी का है, इसे अकेले मत करो। तो यहाँ पर देखिए वाक्य में त्रुटि होगी चार आदमी, आदमी यहाँ पर एक वचन है, यहाँ पर आदमियों होना चाहिए। यह काम चार आदमियों का है, इसे अकेले मत करो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिए गए वाक्य में उचित पर्यायवाची शब्द का चयन करके रिक्त स्थानों की पूर्ति करें। यहाँ पर देखिए वाक्य है सीता माता का नाम रिक्त स्थान भी है, तो उचित पर्यायवाची यहाँ पर होगा जानकी। सीता का पर्यायवाची आपको फिल करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित प्रश्न में चार विकल्पों में से उस विकल्प का चयन करें जो दी गई लोकोक्ति का सही अर्थ वाला विकल्प है। लोकोक्ति है अपनी करनी पार उतरनी, इसका सही अर्थ होगा मनुष्य को अपने कर्मों के अनुसार ही फल मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित प्रश्न में चार विकल्पों में से उस विकल्प का चयन करें जो कोष्टक में दिए गए शब्द के पर्यायवाची शब्द का सही विकल्प है। देखिए वाक्य है गुलाब के फूल में बहुत से कोष्टक में दिया कांटे रिक्त स्थान होते हैं, कांटे का आपको पर्यायवाची यहाँ फिल करना है, तो करेक्ट आंसर है ऑप्शन फोर शूल। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित प्रश्न में चार विकल्पों में से उस विकल्प का चयन करें जो दिए गए मुहावरे का सही अर्थ वाला विकल्प है। मुहावरा है देखिए छलनी कर डालना, इसका सही अर्थ होगा शोक विह्वल कर देना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिए गए वाक्य में से गलत वर्तनी वाला शब्द ज्ञात करें। देखिए सभी भाइयों के बीच संपत्ति के लिए कलह हो रहा है, यहाँ पर गलत वर्तनी है संपत्ति, संपत्ति होगा यहाँ पर, तो इसलिए गलत है इसकी वर्तनी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिए गए वाक्य में रेखांकित शब्द का विलोम शब्द ज्ञात कीजिए। वाक्य है यहाँ पर देखिए पश्चिम भारत आधुनिक मंदिरों से भरा हुआ है, रेखांकित शब्द यहाँ पर आधुनिक, इसका विलोम शब्द होता है पौराणिक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में प्रश्न में चार विकल्पों में से उस विकल्प का चयन करें जो कोष्टक में दिए गए शब्द के तत्सम रूप का सही विकल्प है। देखिए वाक्य है आप सभी को यहाँ रिक्त स्थान से जाने के लिए कहा गया है, तो यहाँ पर देखिए यहाँ का ये तद्भव है, इसका तत्सम शब्द होगा अत्र, अत्र संस्कृत वर्ड है, अर्थात इसको तत्सम के रूप में जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित प्रश्न में चार विकल्पों में से उस विकल्प का चयन करें जो कोष्टक में दिए गए शब्द के तद्भव रूप का सही विकल्प है। देखिए वाक्य है किले की सुरक्षा के लिए परिकोट रिक्त स्थान होना चाहिए, हथियारबंद चौकीदार होने चाहिए। यहाँ पर परिकोट ये तत्सम शब्द है, इसका तद्भव होगा परकोटा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिए गए वाक्य में रेखांकित शब्दों के लिए सही शब्दों वाले विकल्प का चयन करें। यहाँ पर देखिए यहाँ शुद्ध गाय का दूध मिलता है, इसका देखिए रेखांकित शब्द यहाँ पर इसका होगा यहाँ गाय का शुद्ध दूध मिलता है, इसमें जग, इसकी जगह पर यह शब्द होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, दिए गए वाक्य में रेखांकित शब्द के लिए सही वर्तनी ज्ञात कीजिए। यहाँ पर देखिए वाक्य है शीघ्र ही वैद्य को ले आओ, यहाँ पर देखिए शीघ्र की जगह होगा शीघ्र। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित प्रश्न में चार विकल्पों में से उस सही विकल्प का चयन करें जो वाक्यांश के लिए सही शब्द का शब्द का एक विकल्प हो। देखिए वाक्यांश है जिसका उदय हाल में ही हुआ हो, तो इसके लिए एक शब्द होगा नवोदित। नेक्स्ट क्वेश्चन, दिए गए वाक्य में रेखांकित शब्द का विलोम शब्द ज्ञात कीजिए। वाक्य यहाँ पर देखिए सुरेश बेरहमी से सबसे पेश आता है, यहाँ पर देखिए बेरहमी का विलोम होगा रहम दिली। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिए गए विकल्पों में से तीन विकल्प त्रुटियुक्त हैं जबकि एक सही है, उस सही विकल्प का चयन करें। यहाँ पर देखिए सही विकल्प होगा मैं तुमसे रविवार को मिलूंगा, बाकी यहाँ पर देखिए सभी गलत है। मैं तुमसे रविवार में मिलूंगा ये गलत है, मैं तुमसे रविवार के दिन को मिलूंगा ये भी गलत है, मैं तुमसे यहाँ रविवार के दिन मिलूंगा ये भी गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नीचे दिए गए गद्यांश में कुछ शब्द छोड़ दिए गए हैं। प्रत्येक अनुच्छेद के सामने चार विकल्प दिए गए हैं। इस गद्यांश को ध्यानपूर्वक पढ़ें और चार विकल्पों में से सर्वोत्तम उत्तर वाला विकल्प चुनें। यहाँ पर देखिए गद्यांश को आप पढ़ते जाएंगे और फिर इसके बाद जो विकल्प में दिए हैं तो उसके अनुसार चार विकल्पों में से फिल करना है। तो यहाँ पर देखिए गद्यांश है, वर्तमान काल में यदि संसार के किसी भी कोने में कोई भी घटना घटित हो तो उसके अगले दिन हमारे पास उसकी खबर आ जाती है। ऐसा सिर्फ समाचार पत्रों के कारण ही संभव, यहाँ पर हो जाएगा संभव होता है। नेक्स्ट देखेंगे, इसी में आपको इसी गद्यांश के आधार पर फिल करना है। आगे पढ़ेंगे, आज के समय में, देखिए इसी के आगे है, आज के समय में बिना समाचार पत्र के जीवन की यहाँ पर कल्पना फिल होगा। कल्पना करना भी काफ़ी कठिन है। आप इसको फिल करते जाएंगे गद्यांश को पढ़ते हुए। फिर इसके आगे आप पढ़ लीजिए, गद्यांश पढ़ते जाइएगा। यहाँ पर इसके बाद है, यह हमें पूरे विश्व में हो रही, यहाँ पर फिल होगा, घटनाओं के बारे में जानकारी देकर वर्तमान समय से जुड़े रखने में हमारी मदद करता है। फिर इसके आगे देखिएगा, नेक्स्ट है, हम यह हमारे ज्ञान कौशल और तकनीकी यहाँ पर जागरूकता को बढ़ाने में भी हमारी सहायता करता है। और नेक्स्ट में यहाँ फिल करेंगे, देखिए ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन है इसका लास्ट। बहुत से समाचार पत्रों की कीमत बाजार में उनकी खबरों के विवरण और उस क्षेत्र में प्रसिद्धि के कारण अलग-अलग होती है। तो इस तरह से आपको गद्यांश को पढ़ते जाना है और विकल्प के अनुसार फिल करते जाना है करेक्ट वर्ड। तो ये यहाँ से पूरा 80 क्वेश्चंस कंप्लीट हो गए इस सेट के। और आपको ऑल questions paper इस चैनल के प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे। साथ ही साथ आप लोग Telegram channel ज्वाइन कर लीजिए, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। Telegram channel पर प्रत्येक वीडियो का link plus special PDF file उपलब्ध करवा दी जाती है।